कि एक कायर बीजेपी इंडिया गठपंदन के हातों अपनी हार को देखते हुए डर गई बॉखला गई और उस बच्चे जैसा बरताफ कर रही है जो बच्चा गली क्रिकेट में आउट होने के बाद अपना बल्ला लेकर घर चले जाता है कि अब मैच नहीं होगा अपनी हार को सामने देख एक डरी हुई बॉखलाई हुई कायर बीजेपी चुनावों को रद करना चाहती है आप सब जानते हैं कि इस चुनाव में साफ मिजॉरिटी साफ बहुमत इंडिया गठपंदन के पास है पहला सामना है पहला मुकावला है भाजपा का और इस चुनावों में साफ तौर पे बहुमत इंडिया गठपंदन के पास है आप जानते हैं कि कुल मिलाकर 36 मतदान होने हैं 36 में से 20 से अधिक वोट इंडिया के पास है और 14 से 15 वोट भाजपा के पास हैं यानि कि साफ तौर पे इंडिया गठबंदन ये चुनाव जीतने जा रहा है इस देश को क्या नॉर्थ कोरिया बनाना चाहती है भाजपा कि चुनावी रत करा दिये जाएं यह बहुत खत्रा है इस देश के लोकतंत्र को भाजपा से और मैं आपको साफ तौर पे ये कहना चाहता हूं कि अगर इंडिया गठबंदन एक जुट होकर ऐसे लड़ता रहा तो वो दिन दूर नहीं कि भाजपा इतनी बीमार हो जाए कि भाजपा को लोकसभा 2024 के चुनावों से भी भागना पड़ जाए आमादभी पार्टी ये फैसला और कॉंग्रेस पार्ट कि मेर का चुनाव हो जिसमें साफ तोर पे इंडिया गठबंदन जीत रहा है और भाजपा हार रही है अभी तो आप सोचिए कि ये छोटा सा चुनाव है मेर का और इसमें इंडिया गठबंदन ने भाजपा की नीन दोड़ा दिया है 2024 के लोकसभा चुनाव में भाजपा का क्या हच इंडिया गठबंदन और भारत की 135 करोड़ा बादी करेगी ये आप सोच सकते हैं इलेक्शन प्रशासन से यही विनती करेंगे कि अगर एक प्रसाइडिंग अफसर बिमार होए हैं तो आप दूसरा प्रसाइडिंग अफसर न्यूक्त कर दो जिस मर्जी को चाहें न्यूक्त कर दो लेकिन चुनाव आज स्केडूल थे, निर्धारित तारीक थी, आज चुनाव होना था, अगर आज चुनाव नहीं होता है और भाजपा पहले सेकरेटरी इलेक्शन्स को बिमार करती है, फिर प्रसाइडिंग अफसर को बिमार करती है, फिर इलेक्शन रद करती है ये साफ दिखाता है कि एक कायर भीजेपी इंडिया गठबंदन के हातों अपनी हार को देखते होए डर गई बॉखला गई और उस बच्चे जैसा बरताफ कर रही है जो बच्चा गली क्रिकेट में आउट होने के बाद अपना बल्ला लेकर घर चले जाता है कि अब मैच नही आपना आपना लिए